हाय, आपको अपना ncert learner में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे chapter 8 जिसका नाम है devotional path to the divine, मतलब भक्ति का रास्ता परमात्मा तक पहुंचने का। आपने अक्सर देखा होगा कि लोग जो है वो रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं किस चीज़ के लिए, तो वो करते हैं वर्शिप के लिए, एक तरह से मतलब कि पूजा पाठ के लिए, फिर से भजन वगैरह गाने के लिए, फिर से कीर्तन करने के लिए भी रिचुअल्स करते हैं, फिर कवालीज वगैरह के लिए भी रिचुअल्स होती है। इसके अलावा जो है जब वो भगवान का नाम भी लेते हैं एक तरह से साइलेंस में, तब भी वो एक तरह से रिचुअल्स करते हैं। इसके अलावा आपने देखा ही होगा कि इन रिचुअल्स को करते हुए वक्त कितनों के मतलब एक तरह से आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंटेंस है मतलब उनका प्यार जो है भगवान के प्रति। इसी को हम बोलते हैं डिवोशन, जो कि भगवान के प्रति होता है। और ये जो है लेगेसी है बहुत सारे भक्ति और सूफी मूवमेंट का, जो कि इवॉल्व हुआ है एट्थ सेंचुरी के बाद में। और इस चैप्टर में बेसिकली हम इन्हीं भक्ति और सूफी मूवमेंट को देखेंगे कि कैसे जो है ये रास्ता बताते हैं परमात्मा तक पहुंचने का। तो चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले देख लेते हैं कि आज हम क्या-क्या विशेषकर मतलब एक तरह से पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे आइडिया ऑफ सुप्रीम गॉड। हम देखेंगे ये सुप्रीम गॉड का जो है एक तरह से कंसेप्ट कैसे आया। फिर हम देखेंगे कि जो न्यू काइंड ऑफ भक्ति जो साउथ इंडिया में एक तरह से डेवलप हुआ नैनार और अलवार के फॉर्म में, उसको अच्छे से समझेंगे। इसके बाद हम फिलॉसफी और भक्ति को समझेंगे। फिर हम बासवना का वीराशैविज्म को समझेंगे। उसके बाद हम सेंट्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि महाराष्ट्र के हैं थे। उसके बाद हम नथपंथीज, सिद्धाज और योगीज के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम इस्लाम और सूफीज्म को समझेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि जो न्यू रिलीजियस डेवलपमेंट हुए थे नॉर्थ इंडिया में। और फाइनली हम एक क्लोजर लुक देंगे कबीर के बारे में और गुरु नानक जी के बारे में। तो बिना देर किए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम पढ़ेंगे आइडिया ऑफ सुप्रीम गॉड के बारे में। हम जानते ही हैं कि जब न्यू किंगडम, जो कि बड़े-बड़े एक तरह से जो भी किंगडम इमर्ज हुए हैं, उनके इमर्ज होने से पहले जो है अलग-अलग ग्रुप के लोग जो होते थे वो अलग-अलग मतलब देवी देवताओं के पूजा पाठ करते थे एक तरह से, मतलब कि अपना उनका एक तरह से गॉड और गॉडेसेस होते थे। लेकिन जैसे ही टाउन्स, ट्रेड और एम्पायर्स का एक तरह से हम बात करें ग्रोथ हुआ, तो लोग जो है एक तरह से नजदीक आए और फिर हम देखते हैं कि नए आइडियाज जो है एक तरह से डेवलप होना स्टार्ट हो गए। जैसे कि एक आइडिया जो है वो वाइडली एक्सेप्टेड किया गया लोगों से, वो था कि जितने भी लोग जो हैं या फिर लोग लिविंग थिंग हम बात करें तो वो जो है अनगिनत जो है साइकिल ऑफ बर्थ और रिबर्थ को एक तरह से पास करते हैं और इन साइकिल को पास करते हुए जो है वो बहुत सारे जो है अच्छे और बुरे कर्म करते हैं। ये जो है बहुत ही ज़्यादा एक तरह से कंसेप्ट एक्सेप्ट किया गया। इसके अलावा और आइडिया की बात करें तो और आइडिया में आया कि जैसे कि जितने भी ह्यूमन बीइंग हैं वो इक्वल नहीं है जन्म के समय में भी। ये भी जो है बहुत ही ज़्यादा एक तरह से प्रचलित हुआ और लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया।
इसके अलावा अगर और बिलीफ की बात करें तो जैसे कि उन कुछ बिलीफ ये भी प्रचलित हुए कि जो सोशल प्रिविलेजेज होता है वो जो है एक नोबल फैमिली में, मतलब हाई कास्ट फैमिली में जन्म लेने के साथ ही आता है। और ये भी जो है बहुत सारे जो है अच्छे अच्छे टेक्स्टों में लिखा जाने लगा और जिसके कारण जो है लोगों ने इसे बहुत ही आसानी से एक तरह से एक्सेप्ट कर लिया। हालांकि हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को जो है ये आइडिया पसंद नहीं आया और वो जो है एक तरह से टर्न किए बहुत सारे दूसरे टीचिंग में, जैसे कि बुद्धा और जैनास के टीचिंग में, जिसके अनुसार जो है ये मतलब एक तरह से माना जाता था कि ये पॉसिबल है कि हम जो है इन सोशल डिफरेंसेस को ख़त्म कर सकते हैं और साइकिल जो है ये रिवर्थ का, इसको भी हम एक तरह से पार पा सकते हैं अपने पर्सनल एफर्ट से। तो ये जो है उन्हें बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि उसमें जो है एक तरह से पार पाना एक तरह से कोई रास्ता नहीं था, लेकिन जो बुद्धाज और जैनाज के टीचिंग थे उसमें जो है ये एक तरह से कंसेप्ट था, ये जो है एक तरह से वाइडली एक्सेप्ट किया गया बहुत लोगों को से। इन सब के अलावा देखते हैं हम लोग कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अट्रैक्ट हुए कुछ और आइडिया के प्रति। जैसे कि एक आइडिया था कि सुप्रीम गॉड का, उसमें वो लोग मानते थे कि अगर जो है हम अपना मतलब पूरे श्रद्धा से एक तरह से भक्ति भाव से अगर हम एक तरह से लग जाए, मतलब डिवोशन में एक तरह से लग जाए भगवान के, तो वो जो है हमें इससे पार पा सकते हैं। और ये आइडिया कहां से आया? ये आइडिया आया था भगवत गीता से, जो कि काफी पॉपुलैरिटी एक तरह से गेन किया कॉमन एरा में। अगर हम बात करें कि कौन से देवी देवता एक तरह से मतलब कि पॉपुलर हुए, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि शिवा, विष्णु और दुर्गा जो है ये एक तरह से सुप्रीम डाइटीज के रूप में एक तरह से सभी जगह पू-, मतलब पूजे जाने लगे। और हम देखते हैं कि इनके लिए जो है बहुत ही ज़्यादा बड़े-बड़े एक तरह से एलाबोरेट जो है रिचुअल्स होने लगे। उसी समय पर हम देखते हैं कि जितने भी मतलब कि देवी देवताओं के जो पूजा होते थे अलग-अलग एरियाज में, वो जो है एक तरह से आइडेंटिफाई होने लगे शिव, विष्णु और दुर्गा के नाम से। इसी प्रोसेस में हम देखते हैं कि जो लोकल मिथ जो थे, मतलब कि एक तरह से जो भी काल्पनिक बातें थी, वो जो है पौराणिक स्टोरीज के एक तरह से पार्ट बन गई। और इसी में हम देखते हैं कि जो है जो भी पुराणाज में एक तरह से मेथड रिकमेंड किया गया था वर्शिप का, वो जो है एक तरह से लोकल संस्कृति में एक तरह से इंट्रोड्यूस किया जाने लगा। धीरे धीरे हम देखते हैं कि ये जो पुराणाज है ये आगे बात रखता है कि ये पॉसिबल है किसी भी डेवोटी के लिए कि वो जो है भगवान का आशीर्वाद ले सकता है, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो। और ये जो आइडिया है भक्ति का, ये इतना पॉपुलर हुआ कि बुद्धिस्ट और जैनास जो थे उन्होंने भी इस बिलीफ को एक तरह से अडॉप्ट किया अपने धर्मों में। तो ये तो हमने देखा कि जो है ये सुप्रीम गॉड का एक तरह से आइडिया कैसे आया। अब हम बात करेंगे कि जो न्यू काइंड ऑफ भक्ति जो है साउथ इंडिया में एक तरह से इमर्ज हुआ था, नैनार और अलवार, इसको एक तरह से अब हम डिटेल में जानेंगे।
तो हम देखते हैं कि सेवेंथ से नाइन्थ सेंचुरी के बीच में एक तरह से नया जो है रिलीजियस मूवमेंट एक तरह से इमर्ज होता है। और ये किसके द्वारा एक तरह से मतलब लेड किया जाता है? तो ये किया जाता है नैनार्स के द्वारा और अलवार्स के द्वारा। ये नैनार्स थे वो लोग मतलब कि वो लोग मतलब वो सेंट्स जो कि मतलब शिव भगवान की एक तरह से पूजा करते थे, और अलवार्स वो सेंट्स थे जो कि विष्णु भगवान की पूजा करते थे। और ये जो है सभी कास्ट से आते थे, मतलब कि कोई भी, यहाँ तक कि अनटचेबल भी आते थे। अनटचेबल में अगर हम कुछ लोगों की बात करें तो जैसे पुलयार, पनार, ये सब जो है इसमें एक तरह से इंक्लूडेड थे। ये जो सेंट थे, सेंट थे मतलब ये इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था बुद्धिस्ट और जैनाज, और इसी के कारण से हम देखते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं उन दोनों के। और इनका मानना था कि जो शिव और विष्णु भगवान के जो एक तरह से मतलब प्यार करते हैं, सिर्फ वही जो है एक तरह से हमें मतलब सेल्वेशन के प्रति पाथ जो है दिखा सकते हैं। सेल्वेशन मतलब मोक्ष का एक तरह से मतलब पाथ दिखा सकते हैं। और इसलिए हमें एक तरह से शिव और विष्णु भगवान का एक तरह से पूजा करना चाहिए ताकि हम जो है एक तरह से मोक्ष की प्राप्ति कर सके। ये जो है उनका एक तरह से बिलीफ था। इन्होंने क्या किया कि जो आइडियल्स थे लव और हीरोइज्म के, जो कि हमें संगम लिटरेचर में मिल जाएंगे, उसे जो है एक तरह से मतलब कि वैल्यू जो है भक्ति का उसमें मिला दिया, और उसको मिला के एक नया तरह का एक तरह से अलग ही तरह का एक तरह से भक्ति को एक तरह से निर्माण किया। अगर हम बात करें संगम लिटरेचर की, तो ये जो है मतलब कि अर्लीस्ट एग्जाम्पल है एक तरह से तमिल लिटरेचर का। और इसे जो है अगर हम बात करें तो कॉमन एरा में एक तरह से हम बात करें अर्ली सेंचुरी जो थी कॉमन एरा का, उसमें जो है इसे कंपोज किया गया था। आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो नैनार्स और अलवार थे, ये जो है अब क्या करते हैं कि बहुत सारा जो है एक तरह से पोएम एक तरह से अच्छा अच्छा बनाते हैं और अलग-अलग मतलब प्लेस पर जाके एक तरह से इन भगवान की तारीफ में एक तरह से और अपने इन पोएम को एक तरह से प्रचार प्रसार करते हैं ताकि ये जो भक्ति मूवमेंट है ये हर जगह एक तरह से पहुंच सके। अब हम नैनार्स और अलवार्स को थोड़ा सेपरेटली जान लेते हैं। तो ये जो नैनार्स थे ये एक तरह से 63 में थे एक तरह से, और ये जो है बिलोंग करते थे बहुत सारे कास्ट बैकग्राउंड से, जैसे कि पॉटर भी थे, अनटचेबल भी कुछ थे, कुछ वर्कर्स थे, कुछ पीजेंट्स थे, कुछ हंटर्स थे, कुछ सोल्जर्स थे, यहाँ तक कि ब्राह्मणास और चीफ भी थे बहुत जगह के। इनमें से अगर हम बेस्ट नोन की बात करें तो वो थे अपार, संबंदार, सुंदरार और मणिका वसागर। और ये जितने भी मतलब अगर हम बात करें जितने भी ये सॉन्ग थे, इसको जो है दो सेट ऑफ कंपाइलेशन में एक तरह से बांटा गया। एक का नाम था तिवारम और दूसरे का नाम था तिरुवकम।
तो ये तो था नैनार्स के बारे में। अब थोड़ा अलवार्स के बारे में जानते हैं। तो टोटल अगर अलवार्स की बात करें तो वो ट्वेल्व थे और ये जो है एक तरह से मतलब बहुत ही अलग अलग बैकग्राउंड से आते थे। उनमें से वेस्ट नोन थे पेरियलवार, उनकी बेटी अंदल, फिर तोंद्रा दीपोद्दी अलवार और नमा अलवार। तो ये थे उनमें से वेस्ट नोन। और ये जितने भी सॉन्ग्स थे इसको कंपाइल किया गया था दिव्य प्रबंधम में। आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि टेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में ये जो चोला और पांड्या किंग थे, इन्होंने जो है बहुत सारा जो है एलाबोरेट टेम्पल्स जो है बनवाना स्टार्ट कर दिया श्राइन्स के आसपास। ये उन्हीं श्राइन्स के आसपास बनवाते थे जहां पर जो है ये सेंट पोएट एक तरह से विजिट किए थे। क्यों एक तरह से बनवाते थे? ताकि ये जो भक्ति ट्रेडिशन है और जो टेम्पल में वर्शिप हो रहा है इस लिंक को एक तरह से मजबूत कर सके। यही वो टाइम था जब हम देखते हैं कि बहुत सारे जो पोएम हैं उसे जो है अब कंपाइल किया जाने लगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हैगियोग्राफीज, जिसे हम रिलीजियस बायोग्राफीज भी बोलते हैं, ये जो है अलवार्स और नयनार्स का एक तरह से कंपोज होने लगा। आज जो हम ये ये सब जो इंफॉर्मेशन जान पा रहे हैं ये जो है इन्हीं टेक्स्ट से हम जान पा रहे हैं और इसी में हम इसके थ्रू हम आज जान रहे हैं कि भक्ति ट्रेडिशन जो है एक तरह से कैसे जो है प्रचलित हुआ। ये सारी जानकारी जो है इन बुकों में दी गई है। अब हम बात करेंगे फिलोसफी और भक्ति की। तो one of the most influential अगर फिलोसफर की बात करें तो वो थे शंकरा, और इनका जो जन्म था वो हुआ था केरला में एट्थ सेंचुरी में। ये जो है बहुत ही बड़े समर्थक थे अद्वैत के। ये इस डॉक्ट्रिन के अनुसार जो है आत्मा और परमात्मा जो है एक तरह से मिलके एक हो जाते हैं और यही जो है वो अल्टीमेट रियलिटी है। ये जो है लोगों को सिखाते थे कि ये जो ब्राह्मण है यही जो है अल्टीमेट रियलिटी है और ये जो है ये फॉर्मलेस है, मतलब कोई रूप आकार नहीं है इनका, और ये जो है बिना किसी एट्रीब्यूट के हैं, मतलब इनकी कोई विशेषता नहीं है। इनका मानना था कि जो दुनिया है हमारे आसपास वो एक तरह का इल्यूजन है, मतलब एक तरह का माया है, और इसलिए जो है हमें जो है इस दुनिया को त्याग देना चाहिए और जो है पाथ ऑफ जो नॉलेज है उसको जो है अडॉप्ट कर लेना चाहिए, ताकि हम ट्रू नेचर जो है वो ब्राह्मण का समझ सके और जो है अटेंड कर सके सेल्वेशन, मतलब मोक्ष की प्राप्ति कर सके। तो ये तो था शंकरा के बारे में। अब हम बात करेंगे रामानुज के बारे में। इनका जन्म हुआ था तमिलनाडु में, वो भी इलेवेंथ सेंचुरी में। ये जो है काफी इन्फ्लुएंस थे अलवार से। इनके अनुसार जो है बेस्ट तरीका जो है मतलब मोक्ष की प्राप्ति करने का वो है भगवान विष्णु का बहुत ही अच्छे से एक तरह से श्रद्धा भाव और भक्ति करना, ताकि विष्णु भगवान की कृपा से जो है डेवोटी जो है वो आनंद ले एक तरह से उनमें मिलने का।
इन्होंने प्रोपाउंड किया, मतलब प्रस्तुत किया डॉक्ट्रिन ऑफ विशिष्ट अद्वैत, जिसका मतलब होता है क्वालिफाइड वननेस। इस डॉक्ट्रिन के अनुसार जो है जब आत्मा और परमात्मा का मिलन भी हो जाएगा फिर भी जो है आत्मा जो है एक तरह से अलग ही रहेगी, मतलब वो मिलके एक नहीं होगी। और इनका जो डॉक्ट्रिन था ये जो है इंस्पायर किया नए तरह के भक्ति का, जो कि डेवलप किया नॉर्थ इंडिया में। तो ये तो था रामानुज के बारे में। अब हम बात करेंगे बासवना का वीराशैविज्म के बारे में। हम जानते ही हैं कि तमिल भक्ति मूवमेंट का और टेम्पल वर्शिप का काफ़ी डीप कनेक्शन है और ये हमें सबसे अच्छे तरीके से देखने को मिलता है वीराशैवा मूवमेंट में, जो कि इनिशिएट किया गया था बासवना के द्वारा और उनके कंपेनियन के द्वारा, जो कि थे अल्मा प्रभु और अक्का महादेवी। ये जो मूवमेंट था ये स्टार्ट हुआ था ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में और कहां पर स्टार्ट हुआ था? कर्नाटका में। ये जो वीराशैवास थे ये जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब एक तरह से मतलब एक तरह से अगर हम बात करें तो सपोर्ट करते थे equality of all human being, मतलब ये मानते थे सब में समानता पर एक तरह से विश्वास करते थे। और ये जो है अगेंस्ट थे ब्राह्मणिकल आइडियाज के, मतलब कास्ट को लेके और वुमेन के ट्रीटमेंट को लेके, जो कि काफ़ी अच्छा नहीं होता था। इसके अलावा जो है ये सभी तरह के जो रिचुअल और आइडल वर्शिप थे इसके भी बहुत ही खिलाफ थे। तो ये तो था वीराशैवास के बारे में। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे सेंट्स जो कि महाराष्ट्र के थे। तो हम देखते हैं कि थर्टीन सेंचुरी से लेके सेवनटीन सेंचुरी के बीच में महाराष्ट्र जो है बहुत सारे ग्रेट नंबर ऑफ एक तरह से हम देखें तो सेंट पोएट को देखने को मिलता है, जो कि जिनका जो एक तरह से सॉन्ग था वो सिंपल मराठी में होता था और वो जो है लोगों को काफी इंस्पायर करता था। इनमें अगर हम बेस्ट की बात करें जो कि बहुत ही अच्छे थे अगर मतलब बात करें पोएट की, तो वो थे ज्ञानेश्वर, जिन्हें ज्ञानेश्वर भी बोलते हैं। इसके अलावा नामदेव, एकनाथ और तुकाराम थे। और अगर औरतों में बात करें तो उनमें थी सखुबाई और फैमिली ऑफ चोखामेला, जो कि बिलोंग करते थे अनटचेबल को और अनटचेबल में भी महार कास्ट को। ये जो रीजनल ट्रेडिशन था भक्ति का, ये फोकस करता था विथाला टेम्पल पर, जो कि एक तरह से मतलब था पंढरपुर में, और ये जो था एक तरह से एक फॉर्म ऑफ विष्णु भगवान का था। ये जो भक्ति था इसमें ये बिलीव करते थे कि जो पर्सनल भगवान होता है सभी लोगों का, वो उनके दिलों में रहता है। ये जो सेंट पोएट थे इन्होंने जो है सभी तरह के रिचुअल को एक तरह से रिजेक्ट कर दिया। इसके अलावा जो है जितने भी सोशल डिफरेंसेस होते थे जन्म के आधार पर, इसको भी जो है पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। इसके अलावा हम देखते हैं कि और भी चीज़ों को रिजेक्ट किया, जैसे कि जो आइडिया था कि हमें जो है संसार को छोड़ देना चाहिए, इसे भी एक तरह से इन्होंने एक तरह से रिजेक्ट किया। और इनका मानना था कि हमें जो है अपने फैमिली के साथ रहना चाहिए और अर्निंग मतलब एक तरह से ग्रहण करना चाहिए ताकि हम लाइवलीहुड को चला सके दूसरे लोगों की तरह। उसके अलावा जो है अगर कोई पर्सन जो है नीड में है तो उसकी हमें मदद करनी चाहिए।
और हम देखते हैं कि एक नया मानवता का एक तरह से अगर हम बात करें तो भक्ति जो है वो इमर्ज होता है, जिसमें जो है मेन एक तरह से इंफेसिस था कि हमें जो है एक दूसरे का जो है एक तरह से दर्द जो है बांटना चाहिए। इन सेंट्स को देख के एक गुजराती सेंट जो कि काफ़ी फेमस थे नरसिंह मेहता, उन्होंने कहा था कि ये, ये जो है वो वैष्णवाज हैं जो कि दूसरे का दर्द समझते हैं। अब हम बात करेंगे नथपंथीज के बारे में, सिद्धाज के बारे में और योगीज के बारे में। तो हम देख ही रहे हैं कि रिलीजियस ग्रुप जो हैं जो इमर्ज हुए इस पीरियड में, वो जो है अब क्रिटिसाइज करने लगे थे बहुत सारे रिचुअल को और जो पहले से चली आ रही रिलीजन में चीज़ें हैं उनको भी, इसके अलावा जो है सोशल ऑर्डर और इन सबको वो एक तरह से अगर रिजेक्ट भी करते थे तो उनके पास बहुत सारे लॉजिकल आर्गुमेंट भी होते थे। इन्हीं में से थे नथपंथीज, सीधाचाराज और योगीज। ये जो है एडवोकेट करते थे रिनाउंसिएशन ऑफ द वर्ल्ड, मतलब हमें जो है दुनिया को एक तरह से त्याग देना चाहिए। उनके अनुसार ये मानना था कि हमें अगर मोक्ष प्राप्त करना है तो हमें जो है मेडिटेशन करना पड़ेगा उस फॉर्मलेस अल्टीमेट रियलिटी के लिए, और इसके लिए जो है हमें रियलाइज करना पड़ेगा कि हम जो है उनमें मिलके एक हो गए हैं, और इसको अगर हमें अचीव करना है तो हमें जो है अपना इंटेंस ट्रेनिंग करना पड़ेगा माइंड का, और माइंड के अलावा हमें बॉडी को भी एक तरह से ट्रेनिंग देनी होगी और बहुत सारे प्रैक्टिसेस के थ्रू। कौन-कौन से? जैसे योगासन करना पड़ेगा, ब्रीथिंग एक्सरसाइज करने पड़ेंगे, इसके अलावा जो है मेडिटेशन करना पड़ेगा। तो ये सब करने से जो है हम जो है पूरी तरह से अपने मतलब कि, अ, जो हमारा मेन एम है मोक्ष प्राप्त करने का, इसको हम कर सकते हैं। ये जो मतलब कि अगर हम बात करें ग्रुप थे, ये जो है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुए लोअर कास्ट में। इन्होंने जो क्रिटिसाइज किया था पहले के चीज़ों का, अ, जो कि धर्मों में होते थे, ये जो है एक तरह का ग्राउंड क्रिएट किया डिवोशनल रिलीजन को पॉपुलर होने में नॉर्थ इंडिया में। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे इस्लाम और सूफीज्म के बारे में। सूफीज और अगर हम बात करें संत्स में बहुत ही अधिक समानता थी। यहां तक कि यह भी माना जाता था कि उन्होंने आपस में जो है कई आइडियाज को एक तरह से अगर हम बात करें तो एडॉप्ट कर लिया है एक दूसरे का। सूफीज जो थे वो मुस्लिम मिस्टिक थे, मतलब मुसलमान रहस्यवादी थे। ये जो है धर्म के बाहरी चीजों को एक तरह से रिजेक्ट करते थे और ईश्वर के प्रति जो है मतलब कि अगर बात करें लव और डिवोशन के साथ साथ सभी लोगों के प्रति जो है दया भावना रखने पर जोर देते थे। इसी समय हम देखते हैं कि इस्लाम ने जो है वो प्रोपेगेट किया स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म, मतलब इन्होंने प्रचार किया एक मतलब कि भगवान को मानने का। ये जो है अल्लाह को मानते थे और इनका मानना था कि हमें जो है अल्लाह को पूरी तरह से समर्पण कर देना चाहिए। हम देखते हैं कि एट्थ और नाइन्थ सेंचुरी में जो मुस्लिम स्कॉलर थे, मतलब मुस्लिम के जो विद्वान थे, उन्होंने शरीयत नाम से एक धार्मिक कानून बनाया।
फिर हम देखते हैं कि जो ये इस्लाम धर्म है ये धीरे धीरे जो है कॉम्प्लेक्स होने लगा, लेकिन हम देखते हैं कि सूफीज जो हैं वो एक अलग ही डायमेंशन एक तरह से प्रोवाइड करवाते हैं जो कि फेवर करता था पर्सनल डिवोशन भगवान के प्रति। सूफीज जो हैं वो अक्सर जो है रिजेक्ट कर देते थे एलाबोरेट रिचुअल्स और कोड ऑफ बिहेवियर जो कि डिमांड किया जाता था मुस्लिम रिलीजियस स्कॉलर से, मतलब मुस्लिम विद्वानों से जो एक तरह से एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो जो है बहुत ही अच्छा रिचुअल करे और मतलब अच्छे बिहेवियर करे, वो जो है पूरी तरह से रिजेक्ट कर देते थे। वे जो है ईश्वर के साथ ठीक उसी प्रकार जुड़ना चाहते थे जिस प्रकार एक प्रेमी जो है दुनिया का परवाह किए बगैर अपनी प्रेमिका के साथ जुड़े रहना चाहता है। संत कवियों की तरह ही ये जो सूफी लोग थे ये भी जो है अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए जो है बहुत सारे जो है पोएम को कंपोज करते थे। प्रोज में अगर हम बात करें तो एक विस्तृत साहित्य और कई किस्से कहानियां जो है इन सूफी संतों के इर्द गिर्द विकसित हुई, मतलब एक तरह से डेवलप हुई। इनमें से अगर हम बात करें ग्रेट सूफीज के जो कि सेंट्रल एशिया के थे, वो थे गजीली, रूमी और सादी। नथपंथीज, सिद्धाज और योगी की तरह ही सूफीज भी जो है ये बिलीव करते थे कि अपने दिल को जो है एक तरह से हम ट्रेन कर सकते हैं ताकि ये जो है दुनिया को जो है एक अलग तरीके से देखे। इन्होंने जो है पीर या मास्टर की देखरेख में जो है डेवलप किया एलेबोरेट मेथड ऑफ ट्रेनिंग, जिसमें ये यूज करते थे जिक्र का, जिसमें जो है नाम का जपना होता था, फिर जो है कंटेम्पलेशन जिसमें चिंतन करते थे, फिर जो है समा जिसमें ये गाते थे, फिर था रक्स जिसमें ये डांस एक तरह से करते थे। इसके अलावा था डिस्कशन ऑफ पेबल्स, मतलब नीति का एक तरह से ये लोग डिस्कशन करते थे। फिर जो है ब्रेथ कंट्रोल, जिसमें जो है एक तरह से सांस, एक तरह से सांस को कंट्रोल करने पर एक तरह से जोर देते थे। तो ये जो है एक तरह से इन मेथड का एक तरह से इन्होंने यूज किया इस चीज को गेन करने के लिए, और इस तरह से इमर्ज हुआ सिलसिलाज। ये एक तरह का स्पिरिचुअल एक तरह से जीनियोलॉजी था सूफी टीचर का, मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी एक तरह से सूफी टीचर जो है प्रत्येक जो है मतलब एक तरह से फॉलो करते थे, और इसमें जो है स्लाइटली डिफरेंट मेथड मतलब तरीका जो है एक तरह से अपनाया जाता था इंस्ट्रक्शन का और रिचुअल प्रैक्टिस का। आगे हम देखते हैं कि इलेवेंथ सेंचुरी से जो है बहुत सारे जो सूफी हैं वो सेंट्रल एशिया से आके हिंदुस्तान में बसने लगते हैं। ये जो प्रोसेस था ये और भी मजबूत हुआ जब दिल्ली सल्तनत का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, और तब हम देखते हैं कि बहुत सारे जो सूफी सेंटर हैं वो डेवलप होने लगे ऑल ओवर the सब कॉन्टिनेंट में।
ये जो चिश्ती सिलसिला था ये सभी सिलसिलों में सबसे अधिक अगर हम बात करें तो प्रभावशाली था। इसमें जो है एक लंबी लाइन थी टीचर्स की, जैसे कि अजमेर के थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, दिल्ली के थे कुतुबुद्दीन बख्तियार खाकी, पंजाब के थे बाबा फरीद, दिल्ली के थे ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया और गुलबर्गा के थे बंदा नवाज घिसू दराज। ये जो सूफी मास्टर होते थे ये जो है अपना असेंबली जो है खानका या हॉस्पाइसेस में करते थे। ये हॉस्पाइस क्या है? एक तरह का हाउस है जहां पर मतलब कि रेस्ट के लिए यूज किया जाता है ट्रैवलर्स का, और स्पेशली जो कि रिलीजियस ऑर्डर के हों। इसमें जो है सभी प्रकार के भक्तगण, जिसमें शाही घराने के लोग और आम लोग भी शामिल होते थे। ये जो है स्पिरिचुअल मैटर पर, मतलब आध्यात्मिक बातों पर एक तरह से चर्चा करते थे। लोग जो है अपनी दुनियादारी की समस्याओं को सुलझाने के लिए इनसे एक तरह से आशीर्वाद मांगते थे, या फिर संगीत या फिर हम बात करें म्यूजिक या डांस के जलसों में शामिल होकर चले जाते थे। तो या फिर ये सिंपल शामिल होने के लिए आते थे या फिर अपने दुनियादारी की समस्याओं को सुलझाने के लिए आते थे। अक्सर लोग ये समझते थे कि ये जो सूफी मास्टर होते हैं इनके पास जो है चमत्कारिक शक्तियां होती हैं, जिससे जो है आम लोगों को बीमारी और तकलीफों से छुटकारा मिल सकता है। सूफी संत की जो दरगाह होती थी वो एक तीर्थ स्थल एक तरह से बन जाता था, जहां पर सभी ईमान धर्म के लोग जो है हजारों की संख्या में इकट्ठे होते थे। तो ये तो था सूफीज के बारे में। अब हम बात करेंगे न्यू रिलीजियस डेवलपमेंट जो कि हुए थे नॉर्थ इंडिया में। थर्टीन सेंचुरी के बाद हम देखते हैं कि नॉर्थ इंडिया में जो है भक्ति मूवमेंट की एक नई लहर सी आ गई। यह एक ऐसा एज था जब इस्लाम, ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म, सूफीज्म और भी बहुत सारे तरह के भक्ति, इसके अलावा जो है नाथ पंथस, इसके बाद जो है सिद्धाज, इसके अलावा जो है योगीज, ये सारे जो हैं एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करने लगे। इसी समय पर हम देखते हैं कि नए टाउन्स और किंगडम जो है वो इमर्ज कर रहे हैं और जो लोग हैं वो जो है नए प्रोफेशन और नए रोल जो है अपने लिए वो देख रहे हैं। ऐसे लोग जिसमें स्पेशली अगर हम बात करें तो क्राफ्ट पर्सन, पीजेंट्स, ट्रेडर्स और जो लेबरर्स थे, ये जो है एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं और इन संतों को अच्छे से सुनते हैं और उसके बाद जो है इनके आइडियाज को एक तरह से प्रचार करते हैं। इनमें से कुछ जैसे कि कबीर, बाबा गुरु नानक जी, ये जो है रिजेक्ट कर देते हैं सारे ऑर्थोडॉक्स रिलीजन को। वहीं दूसरी तरफ तुलसीदास, सूरदास जी, ये जो है एक्सेप्ट कर लेते हैं उस समय के जो बिलीफ एग्जिस्ट कर रहे थे और उसको प्रैक्टिस भी करते हैं। इसके अलावा जो है वो कोशिश करते हैं कि ये जो है सबके पहुंच में लाया जाए।
तुलसीदास जी ने ईश्वर को राम के रूप में एक तरह से धारण किया। तुलसीदास जी की एक कंपोजिशन थी जिसका नाम था रामचरितमानस। इसे जो है अवधी लैंग्वेज में लिखा गया था। ये वही लैंग्वेज है जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में बोला जाता है। और ये जो कंपोजिशन था ये जो है उनके भक्ति भाव और एक तरह से लिटरेरी वर्क दोनों को शो करता है। तो ये तो था तुलसीदास जी के बारे में। अगर हम सूरदास जी के बारे में बात करें तो वो जो है वो कृष्ण भगवान के भक्त थे। उनका जो कंपोजिशन है उसे कंपाइल किया गया है सुरसागर में, सुरसा रावली में और साहित्य लहरी में एक तरह से संग्रहित, मतलब एक जगह इकट्ठा किया गया है, जो कि उनके भक्ति भाव को दिखाता है। आगे बढ़ते हैं। इसी समय में हम देखते हैं कि शंकर देवा जो कि आसाम के थे, अगर हम लेट फिफ्टीन सेंचुरी की बात करें तो वो जो है बहुत ज्यादा जोर देते हैं विष्णु जी की एक तरह से अगर बात करें डिवोशन में, और इसके लिए जो है वो आसामीज लैंग्वेज में जो है बहुत सारे जो है पोएम्स और प्लेज एक तरह से कंपोज करते हैं। इन्होंने ही अगर हम बात करें तो नामघर एक तरह से चलाने की, एस्टेब्लिश करने की एक तरह से प्रैक्टिस स्टार्ट की, जहां पर जो है प्रार्थना होती थी, कविता पाठ होता था, और ये जो प्रैक्टिस है आज तक अगर हम बात करें तो चली आ रही है। अगर हम बात करें एसेंस का, शंकर देवा के डिवोशन का, तो उसे जो है एक तरह से बोला जाता है एका सरना नामा धर्म, जिसका मतलब होता है supreme surrender to the one. इनका जो टीचिंग था अगर हम बात करें तो वो बेस्ड था भागवत गीता पर और भागवत पुराण पर। इन्होंने जो है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मोनास्ट्रीज पर भी काफी जोर दिया ताकि जो है ट्रांसमिशन हो सके नॉलेज का। इनका अगर हम बात करें मेजर कंपोजिशन का तो वो था कीर्तन घोष, ये काफी पॉपुलर है। आगे बढ़ते हैं तो इस ट्रेडिशन में अगर हम बात करें और भी संत एक तरह से इन्वॉल्व थे, जैसे कि दादू दयाल, रविदास और मीराबाई। मीराबाई जो थी वो एक राजपूत महारानी थी और उनका जो है एक शादी हुआ था मेवाड़ के रॉयल फैमिली में सिक्सटीन सेंचुरी में। मीराबाई जो है वो शिष्य बन गई रविदास की, जो कि एक संत थे और ऐसे कास्ट के जिसे माना जाता था अनटचेबल। मीराबाई जो थी वो कृष्ण भगवान के प्रति समर्पित थी और उन्होंने जो है अपने पूरे भक्ति भाव को अगर हम बात करें बहुत सारे भजनों के थ्रू एक तरह से एक्सप्रेस किया है। उनके जो सॉन्ग थे उसने जो है ओपनली एक तरह से अगर हम बात करें तो चैलेंज किया उस समय के जो नॉर्म्स थे अपर कास्ट के, और ये जो है काफी पॉपुलर हुआ मासेज में राजस्थान और गुजरात के।
तो आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि यूनिक फीचर था मोस्ट ऑफ द सेंट का, अगर हम बात करें इस समय में, कि उनका जो भी वर्क था वो कंपोज किया गया था रीजनल लैंग्वेज में और इसे जो है गाया जा सकता था, और इसलिए ये जो है काफी पॉपुलर हुई और जनरेशन टू जनरेशन हम देखते हैं कि ये ओरली जो है ट्रांसफर होती रही। और इसको ट्रांसफर करने में मतलब अगले जनरेशन को सबसे बड़ा योगदान अगर हम देखें तो जो सबसे ज्यादा गरीब थे उनका था। इसमें जो है मोस्ट डिराइव, डिप्राइव्ड कम्युनिटीज भी आती थी। इसके अलावा जो है औरतों का भी बहुत ही हाथ था इस सॉन्ग को एक तरह से ट्रांसमिट करने में। और इसके साथ हम देखते हैं कि वो जो है इसमें जो है अपना एक्सपीरियंस भी इसमें ऐड करती रहती है। तो आज हमें जो सॉन्ग्स मिल रहे हैं वो संतों की रचनाएं तो हैं ही, साथ ही साथ उन पीढ़ी दर पीढ़ी लोगों की रचनाएं भी मानी जा सकती है जो उन्हें गाया करते थे, और वे जो है अब हमारे पार्ट बन गए हैं पॉपुलर कल्चर की। अब हम एक क्लोजर लुक देंगे कबीर पर। तो ये जो कबीर थे ये जो है प्रोबेबली अगर हम बात करें तो रहे होंगे फिफ्टींथ और सिक्सटींथ सेंचुरी में, और ये जो है बहुत ही इन्फ्लुएंशियल अगर हम बात करें बहुत ही इंपॉर्टेंट संत थे। उनका पालन पोषण बनारस में या उसके आसपास के एक मुस्लिम जुलाहा यानी वीवर मतलब बुनकर जो होते हैं उस परिवार में हुआ था। उनके लाइफ के बारे में हमारे पास बहुत ही कम रिलायबल इंफॉर्मेशन है। हमें उनके आइडियाज की जानकारी जो है उनकी साखियों और पदों के विशाल संग्रह से मिलती है, जिनके बारे में कहा जाता है कि उनकी रचना तो कबीर ने की थी, लेकिन गाया गया था जो इधर-उधर घूम के भजन सिंगर गाते रहते हैं उनके द्वारा। इनमें से कुछ भजन जो है उसे जो है कलेक्ट किया गया बाद में और प्रिजर्व किया गया गुरु ग्रंथ साहिब में, पंचवाणी में और बीजक में। कबीर की जो टीचिंग थी वो बेस्ड थी, अगर हम बात करें तो जितनी भी रिलीजियस ट्रेडिशन मतलब धार्मिक परंपराएं थी उसके रिजेक्शन पर अगर हम बात करें तो बेस्ड थी। उनके टीचिंग में अगर हम बात करें तो ब्राह्मणवादी, हिंदू धर्म और इस्लाम दोनों के जो बाहरी पूजा के सभी रूप होते थे उसका जो है मजाक उड़ाया जाता था। उनकी पोएट्री का लैंग्वेज hindi था, जिसके कारण जो है आम लोग जो है आसानी से समझ सकते थे। उन्होंने कभी-कभी रहस्यमयी भाषा का भी प्रयोग किया है जिसे समझना कठिन होता है। कबीर जो है वो निराकार मतलब फॉर्मलेस जो है सुप्रीम गॉड मतलब परमेश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने ये उपदेश दिया है कि भक्ति के माध्यम से ही हमें मोक्ष यानी मुक्ति प्राप्त हो सकती है।
अगर फॉलोअर्स की बात करें तो कबीर के जो फॉलोअर थे वो हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदाय के लोग थे। तो ये तो था कबीर के बारे में। अब हम बात अब हम एक क्लोजर लुक देंगे बाबा गुरु नानक जी पर। कबीर जी की अपेक्षा में हम बाबा गुरु नानक जी के बारे में कहीं अधिक जानते हैं। इनका जन्म तलवंडी में हुआ था, जो कि ननका साहिब पाकिस्तान में है। वहां जन्म लेने के बाद इन्होंने रवि नदी के तट पर डेरा बाबा नामक, अगर हम डेरा बाबा नानक जो है करतारपुर में एक केंद्र स्थापित करने से पहले जो है कई यात्राएं की। उन्होंने अपने फॉलोअर्स के लिए करतारपुर में ही एक रेगुलर अगर हम बात करें वर्शिप के लिए पद्धति अपनाई, जिसके अंतर्गत उन्हीं के भजनों को गाया जाता था। उनके फॉलोअर्स चाहे किसी भी कास्ट, क्रीड या जेंडर के हों, एक साथ कॉमन किचन जो कि लंगर था उसमें खाते हुए मिल जाते थे। ये जो सेक्रेड स्पेस बाबा गुरु नानक जी के द्वारा एक तरह से अगर हम बात करें क्रिएट किया गया था, इसे जो है धर्मशाल कहा गया और आज इसे गुरुद्वारा कहा जाता है। 1539 में अपनी मृत्यु से पहले, मतलब मरने से पहले जो है बाबा गुरु नानक जी ने अपने एक फॉलोअर को अपना उत्तराधिकारी चुना। इनका नाम अगर हम बात करें तो लहना था, लेकिन ये जो है गुरु अंगद के नाम से जाने गए। गुरु अंगद का नाम अगर हम बात करें तो क्यों महत्व है, इसलिए ये महत्व था क्योंकि गुरु अंगद जो है बाबा गुरु नानक जी के अंग माने गए। गुरु अंगद जी ने बहुत सारे जो कंपोजिशन है बाबा गुरु नानक जी के, उसको जो है कंपाइल किया और उसी में जो है अपना एक न्यू स्क्रिप्ट जिसे गुरुमुखी कहा जाता है उसे जो है ऐड कर दिया। गुरु अंगद के तीन सक्सेसर मतलब उत्तराधिकारी ने अपनी रचनाएं अगर हम बात करें कंपोजिशन जो थे वो नानक के नाम से लिखी और इन सभी कंपोजिशन को फाइनली जो है कंपाइल किया गया गुरु अर्जुन के द्वारा 1604 में। इस कंपाइलेशन में शेख फरीद, संत कबीर, भगत नामदेव और गुरु तेग बहादुर जैसे सूफियों, संतों और गुरुओं की राइटिंग भी ऐड की गई। इन सारे कंपाइलेशन को सिक्सटी, 1706 में फाइनली अगर हम बात करें तो गुरु तेग बहादुर के बेटे और उत्तराधिकारी गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा एक तरह से ऑथेंटिकेटेड किया गया। आज इस संग्रह को सिखों के पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं तो सिक्सटीन सेंचुरी में बाबा गुरु नानक जी के उत्तराधिकारियों के नेतृत्व में अगर हम बात करें तो उनके फॉलोअर्स जो थे उनका काफी विस्तार हुआ। ये जो फॉलोअर्स थे ये कई जातियों के थे, लेकिन हम देखते हैं कि इनमें व्यापारी, एग्रीकल्चरिस्ट और आर्टिसंस जो थे वो ज्यादा थे।
इसकी वजह यह हो सकती है कि बाबा गुरु नानक जी इस बात पर ज़्यादा जोर देते थे कि उनके जो फॉलोअर्स हों वो हाउस होल्डर्स हो, या फिर अगर हम बात करें तो वो कोई प्रोडक्टिव और यूजफुल ऑक्यूपेशन करते हो। हो सकता है उनका जोर इस बात पे हो। उनके जो फॉलोअर्स थे उनसे ये आशा की जाती थी कि वो कंट्रीब्यूट करेंगे जनरल फंड में। सेवनटीन सेंचुरी के शुरुआत में हम देखते हैं कि सेंट्रल जो गुरुद्वारा था, जिसे हरमंदर साहब बोलते हैं, स्वर्ण मंदिर भी बोलते हैं, उसके आसपास जो है रामदासपुर जो सिटी था वो डेवलप होने लगा। इसका जो प्रशासन था वो सेल्फ गवर्निंग था और मॉडर्न हिस्टोरियन जो है वो इस युग के सिख समुदाय को राज्य के अंतर्गत राज्य मानते हैं। मुगल सम्राट जहांगीर इस समुदाय को एक संभावित खतरा मानता था, इसलिए उसने 1606 में अगर हम देखें तो गुरु, गुरु अर्जुन को मृत्युदंड देने का आदेश दिया। आगे हम देखते हैं कि सेवनटीन सेंचुरी में सिख मूवमेंट का राजनीतिकरण शुरू हो गया, जिसका परिणाम यह हुआ कि 1699 में गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा का इंस्टीट्यूशन का निर्माण किया। खालसा पंथ के नाम से जाना जाने वाला सिख समुदाय अब एक पॉलिटिकल एंटिटी बन गया। आगे हम देखते हैं कि सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ सेंचुरी में, अ, जो है बहुत ज़्यादा मतलब ये हिस्टोरिकल सिचुएशन चेंज हो रही थी, जो कि काफ़ी इन्फ्लुएंस करती है सिख मूवमेंट के डेवलपमेंट को। शुरू से ही हम देखते हैं कि बाबा गुरु नानक जी के आइडियाज़ का सिख मूवमेंट पर गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने जो है एक भगवान के वर्शिप पर जोर दिया। उन्होंने आग्रह किया कि कास्ट, क्रीड ये जो है और, और भी अगर हम बात करें जेंडर की, तो ये मुक्ति प्राप्ति करने के लिए कोई मायने नहीं रखते हैं। उनके लिए मुक्ति किसी आनंद की स्थिति नहीं थी, बल्कि एक्टिव जीवन व्यतीत करने के साथ-साथ सोशल कमिटमेंट की भी पूर्ति करनी थी। अपने टीचिंग के एसेंस को व्यक्त करने के लिए उन्होंने तीन शब्दों का प्रयोग किया, नाम, दान और स्नान। नाम से उनका मतलब था राइट वर्शिप, मतलब सही उपासना। दान से मतलब था वेलफेयर ऑफ अदर्स, मतलब दूसरों की भलाई करना। और स्नान का मतलब था प्यूरिटी ऑफ कंडक्ट, मतलब आचार विचार का पवित्रता। उनकी टीचिंग को आज नाम जपना, कृत करना और वंद चखना के नाम से याद किया जाता है।
और ये अंडरलाइन करता है importance of right belief and worship, जिसका मतलब है सही विश्वास और उपासना। फिर से ऑनेस्ट लिविंग मतलब ईमानदारी से निर्वाह करना, और हेल्पिंग अदर्स मतलब दूसरों की मदद करना। इस तरह से बाबा गुरु नानक जी के इक्वालिटी के जो आइडिया थे वो उसके जो है सोशल और पॉलिटिकल मायने थे। तो ये तो हमने बाबा गुरु नानक जी के बारे में बहुत ही डिटेल में जाना और इसके साथ ही ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो हमने आज जो है ब-, बहुत सारे मतलब कि मेन, अ, अ, बात करें तो बाबा के बारे में जाना, जैसे कि बाबा गुरु नानक जी के बारे में और उनके फॉलोअर्स के बारे में जाना। इसके अलावा जो है हमने कबीर, रविदास और दादू जैसे संतों और उनके फॉलोअर्स के बारे में जाना और इन सारे के इतिहास के बारे में जान के हमें इनके बीच में जो फ़र्क है उसको समझने में मदद मिलती है। तो जाने से पहले हम देख लेते हैं कि आज हमें एक्स्ट्रा क्या जानना है। तो आज हम जानेंगे मार्टिन लूथर और रिफॉर्मेशन के बारे में। तो सिक्सटीन सेंचुरी में अगर हम बात करें तो यूरोप में भी अगर हम देखें तो रिलीजियस फर्मेंट मतलब कि धार्मिक जो है उथल-पुथल का समय था। और तब हम देखते हैं कि क्रिश्चियनिटी में बहुत सारे चेंजेज हुए, जिसे लाने में अगर हम बात करें तो one of the most important leader थे मार्टिन लूथर। लूथर ने यह महसूस किया कि बहुत सारे प्रैक्टिसेस जो रोमन कैथोलिक चर्च में हो रहे हैं वो बाइबल के टीचिंग के अगेंस्ट हैं। लूथर ने लैटिन भाषा की बजाय आम लोगों की लैंग्वेज के प्रयोग को एक तरह से बढ़ावा दिया, इनकरेज किया और बाइबल को जर्मन भाषा में ट्रांसलेट किया। लूथर जो है उस प्रथा के बहुत ज्यादा विरोध में थे जिसके अंतर्गत पाप कर्मों को क्षमा कराने के लिए चर्च को दान दिया जाता था। जैसे जैसे प्रिंटिंग प्रेस का ग्रोथ एक तरह से होने लगा, मतलब यूज लोग ज्यादातर एक तरह से करने लगे, तब जो है उनकी राइटिंग का बहुत ही अच्छे से प्रचार प्रसार होने लगा। बहुत सारे प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन, अ, जो सेक्ट है वो आज भी अगर हम बात करें तो अपना ओरिजिन जो है वो, अ, टीचिंग जो थी लूथर की उसमें खोजते हैं। इसके साथ ही ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट होता है। अगर आपको कोई भी इसमें पॉइंट समझने में परेशानी हुई हो तो आप जो है कमेंट में अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जितनी जल्दी हो सके आपके सवालों का जवाब दे दूं। ठीक है, फिर मैं अगले चैप्टर के साथ मिलता हूं। आप अपना ध्यान रखें। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो लाने का उत्साह बना रहे। Thank you for watching this video. God bless you.